फिलिपिन्स के टेलेकॉम बॉडी ने देश के प्रमुख ब्रोडकास्टर एबीएस सीबीएन कौद के परिचालन को बंद करने का आदेश दिया है अब आप इसे मीडिया के आजादी पर हमला कह लीजे लेकिन एबीएस सीबीएन का 25 साल का लाइसेंस चार माई को खत्म हो गया राश्ट्रिय दूर संचार आयोग ने कहा कंपनी के पास जवाब देने के लिए 10 दिन का वक्त है कि उसे सौपी गई फ्रिक्वेंसियों को क्यू नहीं वापस लिया जाना चाहिए नेटवर्क को अपने वेभिन टीवी और रेडियो प्रसारन स्टेशनों को देश भर में संचालित करना बंद कर देना चाहिए क्योंकि कानून के अनुसार उनके पास इसके लिए अब आवश्यक अधिकार पौचूद नहीं है यहाँ दिल्चस्प बात यह है कि फिलिप्रिन्स के राश्पती रोडरी को दूरतेते हमेशा से ABS-CBN की आलोशना करते रहे हैं तो विपक्षी सांसदों और कारेकरताओं ने इसे स्वतंतर मीडिया पर हमला बताया हलाकि इस मामले पर फिलहाल ABS-CBN की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है अब को बतादे के देश भर में ABS-CBN नेटवर्क के 42 टेलिवीजन स्टेशन समेत 18 एफम स्टेशन, 10 डिजिटल प्रसारंड चैनल, 18 एफम स्टेशन और 5 एफम स्टेशन है